हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे चैनल में। NEET का एग्ज़ाम देने के बाद एक बार फिर आप सबका फोकस AIIMS पर होगा। हर स्टूडेंट की ख्वाहिश होती है कि उसे एक बार AIIMS में एडमिशन का मौका मिले, क्योंकि AIIMS सबसे रिप्यूटेड कॉलेजेस में माना जाता है। लेकिन इसका एग्ज़ाम इतना टफ क्यों है? एक्चुअली टफ नहीं है, टफ आप मानते हैं। और क्यों मानते हैं उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जब ऑल इंडिया में मेडिकल एग्ज़ाम सिर्फ NEET होता है तो उस समय दो ऐसे कॉलेजेज AIIMS और जिपमर उसमें पार्टिसिपेट नहीं करते। तो आप टफ ना मानो, क्योंकि everything is possible, you can do it. यदि आप ठान लो तो क्या नहीं हो सकता। फिलहाल ज़्यादातर स्टूडेंट्स इसे टफ क्यों मानते हैं वो हम आपको बता देते हैं। NEET और AIIMS का कंपैरिजन करिए तो सारी कहानी आपको समझ में आ जाएगी। सबसे पहले NEET का एग्जामिनेशन आप ऑफलाइन देते हो, जबकि AIIMS कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन है। NEET में आधा वेटेज यानी लगभग 50% मार्क्स आपको बायोलॉजी दिला देता है। NEET में फिजिक्स और केमिस्ट्री के 45 क्वेश्चंस, जबकि बायोलॉजी के 90 क्वेश्चंस आते हैं, जबकि AIIMS में तीनों बराबर हैं, माने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के 60 क्वेश्चंस आते हैं। एक और चीज़ जो बायोलॉजी के स्टूडेंट्स को टफ लगती है वो है जीके, क्योंकि AIIMS में 20 क्वेश्चंस जीके के भी होते हैं, यानी AIIMS में 200 क्वेश्चंस और NEET में 180 क्वेश्चंस। AIIMS में एक क्वेश्चन पर एक नंबर है, जबकि NEET में एक क्वेश्चन पर 4 नंबर है। माइनस मार्किंग दोनों एग्जाम्स में है। इसके अलावा जो सबसे ज़्यादा टफ बायोलॉजी स्टूडेंट्स को लगता है वो है असर्शन और रीजन का क्वेश्चन। जी हाँ, हम आपको बताएं 40-40 क्वेश्चंस फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के एमसीक्यू टाइप के होते हैं, जबकि 20 क्वेश्चंस असर्शन और रीजन पे होते हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्यों होती हैं? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि असर्शन और रीजन अलग-अलग होते हैं और उसके बेसिस पे ऑप्शंस दे करके आपसे आंसर पूछे जाते हैं।
कभी असर्शन और रीजन दोनों सही होते हैं, कभी दोनों गलत होते हैं, कभी उसमें से सिर्फ असर्शन या सिर्फ रीजन सही होता है। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है, इसके लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, तभी आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो इसके लिए क्या स्ट्रेटजी हो, कौन से टॉपिक्स आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं, कौन सी बुक से आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो, ये सब हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब और शेयर करें और जो भी जानकारी चाहिए उसके लिए कमेंट करें। Thank you.